Chhattisgarh की न्यायधानी बिलासपुर, दुर्ग और भिलाई समेत छत्तीसगढ़ से गुजरने वाली कई ट्रेनें प्रभावित हुई एवं इन्हें रद्द की गई। इनके मार्ग भी परिवर्तित किए गए। दक्षिण_पूर्व_मध्य_रेल्वे मंडल में कई ट्रेनों को रद्द किया गया है, साथ ही कई रेलगाड़ियों के रूट भी बदले गए। एसीसीआर ने बताया कि नागपुर रेल मंडल के राजनांदगांव कलमना रेलखंड के बीच में सालवा रेलवे स्टेशन को तीसरी रेलवे लाइन से जोड़ने का कार्य किया जाएगा एवं इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सहित अन्य कार्यों के लिए नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य किया जाएगा। यह नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य 6 नवंबर 2022 से 9 नवंबर 2022 तक किया जाएगा। इस कार्य के लिए फलस्वरूप कुछ गाड़ियों को रद्द एवं कुछ को गंतव्य से पहले समाप्त एवं रवाना किया जाएगा, जिसकी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। सात से नौ नवंबर को कोरबा से छूटने वाली कोरबा इतवारी एक्सप्रेस रद्द रहेगी। छः से आठ नवंबर को इतवारी से छूटने वाली इतवारी कोरबा एक्सप्रेस रद्द रहेगी। आठ से नौ नवंबर को बिलासपुर से छूटने वाली बिलासपुर इतवारी इंटरसिटी एक्सप्रेस रद्द रहेगी। छः से आठ नवंबर को इतवारी से छूटने वाली इतवारी रीवा एक्सप्रेस रद्द रहेगी। सात से नौ नवंबर को दुर्ग से छूटने वाली दुर्ग गोंदिया मेमू स्पेशल रद्द रहेगी। सात से नौ नवंबर को इतवारी से छूटने वाली इतवारी गोंदिया मेमू रद्द रहेगी। छः से नौ नवंबर को रायपुर से छूटने वाली रायपुर इतवारी स्पेशल पैसेंजर रद्द रहेगी। सात से नौ नवंबर को तिरोड़ी से छूटने वाली तिरोड़ी इतवारी पैसेंजर रद्द रहेगी। सात से नौ नवंबर को बिलासपुर से छूटने वाली बिलासपुर कोरबा पैसेंजर रद्द रहेगी। छः से आठ नवंबर को मुंबई से छूटने वाली मुंबई गोंदिया एक्सप्रेस नागपुर स्टेशन में ही समाप्त होगी। छः से आठ नवंबर को गोंदिया से छूटने वाली गोंदिया मुंबई एक्सप्रेस नागपुर स्टेशन से ही मुंबई के लिए रवाना होगी। छः से आठ नवंबर को छत्रपति महाराज टर्मिनल से छूटने वाली गाड़ी Chhatrapati Maharaj terminal Mumbai Gondia express Nagpur station में ही समाप्त होगी और गोंदिया से छूटने वाली गोंदिया मुंबई एक्सप्रेस को नागपुर स्टेशन से ही रवाना होगी। छः से आठ नवंबर को टाटा नगर से छूटने वाली गाड़ी टाटा नगर इतवारी एक्सप्रेस गोंदिया स्टेशन से ही रवाना होगी। सात से ग्यारह नवंबर को बिलासपुर से चलने वाली बिलासपुर भगत की कोठी एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग कटनी जबलपुर इटारसी भोपाल होकर चलेगी और बीकानेर बिलासपुर जबलपुर कटनी होकर चलेगी। कोरबा अमृतसर Chhattisgarh एक्सप्रेस वीरांगना लक्ष्मीबाई स्टेशन से होकर चलेगी और अमृतसर से चलने वाली अमृतसर कोरबा Chhattisgarh एक्सप्रेस सागर कटनी होकर चलेगी। हावड़ा मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस कटनी जबलपुर इटारसी खंडवा भुसावल होकर चलेगी एवं हावड़ा मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस भुसावल खंडवा इटारसी जबलपुर कटनी होकर चलेगी। मुंबई से चलने वाली मुंबई गोंदिया विदर्भ एक्सप्रेस को नागपुर स्टेशन में ही समाप्त की जाएगी। सात से नौ नवंबर तक कोरबा इतवारी एक्सप्रेस रद्द रहेगी। छः से आठ नवंबर तक इतवारी बिलासपुर एक्सप्रेस रद्द रहेगी।
नौ नवंबर तक बिलासपुर इतवारी एक्सप्रेस रद्द रहेगी। सात से नौ नवंबर तक बिलासपुर से चलने वाली बिलासपुर कोरबा एक्सप्रेस रद्द रहेगी। पुणे हावड़ा दुरंतो एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग भुसावल खंडवा इटारसी जबलपुर कटनी होकर चलेगी। आठ नवंबर तक कुर्ला शालीमार एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग भुसावल खंडवा इटारसी जबलपुर कटनी होकर चलेगी। शालीमार से चलने वाली शालीमार कुर्ला एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग कटनी जबलपुर इटारसी खंडवा भुसावल होकर चलेगी। सात नवंबर तक अमृतसर कोरबा Chhattisgarh एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग वीरांगना लक्ष्मीबाई सागर कटनी होकर चलेगी। नौ नवंबर तक हावड़ा मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग कटनी जबलपुर इटारसी खंडवा भुसावल होकर चलेगी। और मुंबई से चलने वाली मुंबई हावड़ा दुरंतो एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग भुसावल खंडवा इटारसी जबलपुर कटनी होकर चलेगी। रेलवे समय सारणी में अगर और परिवर्तन किया गया तो हम नए वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे। लेटेस्ट रेलवे इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।